स्वागत है आपका india tv में, मैं हूं आपके साथ विवेक शांडिल्य। पहले मसाज और अब फ्रूट सैलेड। सत्येंद्र जैन को जेल में VVIP ट्रीटमेंट मिलने पर घमासान छिड़ा हुआ है। इसी बीच दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में इस वक्त बड़ी सुनवाई चल रही है। सत्येंद्र जैन को जेल में मन माफिक खाना नहीं मिलने की शिकायत पर सुनवाई हो रही है। सत्येंद्र जैन के वकील ने आरोप लगाया कि सुनियोजित तरीके से जेल का वीडियो लीक किया जा रहा है। हमने खाने को लेकर याचिका दी तो जेल के अंदर जैन के खाने पीने का वीडियो वायरल कर दिया गया। ऐसे में कोर्ट को संज्ञान लेते हुए ठोस एक्शन लेने की जरूरत है। वहीं जेल प्रशासन ने जवाब देते हुए कहा है कि यह कैसे कह सकते हैं कि वीडियो हमने वायरल किया है, इसकी जांच की जा रही है। जिस पर जैन के वकील ने कहा है कि फिर क्या कोई भूत आकर इन वीडियोस को वायरल कर दे रहा है। और बड़ी खबर यह मिल रही है कि सुनवाई पूरी हो गई है। इस मामले में खाने पर याचिका दी है। आपको बता दें मन माफिक खाना नहीं मिल पा रहा है, इसको लेकर याचिका दी गई है। अभय पाराशर हमारे साथ जुड़ रहे हैं राउज एवेन्यू कोर्ट से, उनके पास चलेंगे। अभय, क्या अपडेट इस मामले में? सुनवाई पूरी हो चुकी है।
देखिए बिल्कुल विवेक, आज की सुनवाई राउज एवेन्यू कोर्ट में पूरी हो गई है और इस पूरे मामले के अंदर सत्येंद्र जैन की तरफ से जो वकील हैं मेहरा, उनकी तरफ से ये कहा गया कि सत्येंद्र जैन को लेकर, उनकी डाइट को लेकर ये कहा गया कि उनका पहले वजन 100 किलो से ज्यादा था, लेकिन उन्हें जो उनके धर्म के मुताबिक जो उन्हें यहाँ पर याचिका लगाई थी कि उनके हिसाब से खाना नहीं दिया जा रहा, इस वजह से उनका वजन 75 किलो हो गया है। इस पूरे मामले के अंदर जेल अथॉरिटी से भी जज जो है उन्होंने सवाल पूछा और इस पूरे मामले के अंदर सुनवाई पूरी हुई है और सुनवाई पूरी होने के बाद जो ये कहा गया है कि सत्येंद्र जैन को जेल में जो खाने के ऊपर जो इसके अंदर सुनवाई होनी है उसमें जेल अथॉरिटी को कल तक अपना जवाब दाखिल करना होगा। जेल अथॉरिटी को कहा गया है कि आप राउज एवेन्यू कोर्ट में कल दोपहर लंच के बाद अपना जवाब जवाब दाखिल करें कि
ये अपने गांव में स्टेशनरी बिजनेस शुरू करके हर महीने दो लाख कमा रहे हैं। आपके गांव में भी ये करना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
अभी सत्येंद्र जैन को क्या डाइट दी जा रही है, उन्हें जेल मैनुअल के हिसाब से डाइट दी जा रही है नहीं दी जा रही है, इसका जवाब जेल अथॉरिटी को राउज एवेन्यू कोर्ट में कल दोपहर लंच के बाद जो है वो देना होगा। इसके साथ ही कोर्ट ने जेल अथॉरिटी से यह भी बताने को कहा है कि सत्येंद्र जैन की डाइट को रोका गया है या नहीं रोका गया है, इस बात की जानकारी भी जेल अथॉरिटी जो है वो कोर्ट के अंदर सबमिट करे, अपना जवाब दाखिल करे।
जी।
और सत्येंद्र जैन को जेल में अभी क्या डाइट दी जा रही है इस बात की जानकारी भी राउज एवेन्यू कोर्ट में कल दोपहर तक देनी होगी। इसके साथ ही क्योंकि मेडिकल रिपोर्ट की भी बात कही गई थी, सोमवार तक कोर्ट ने यह कहा है जिस तरीके से उनके वजन की बात कही गई कि उनका वजन लगातार गिर रहा है, सत्येंद्र जैन के वकील की तरफ से कोर्ट के अंदर जो अपनी दलील दी गई उसके अंदर यह कहा गया है। हालांकि जेल अथॉरिटी ने तीन दिन का इसके अंदर समय मांगा था कि उन्हें तीन दिन कम से कम दिए जाएं। अभी ये एप्लीकेशन फाइल हुई है हाल फिलहाल में, जिसके बाद कोर्ट ने जेल अथॉरिटी को कहा है कि सत्येंद्र जैन की मेडिकल रिपोर्ट जो है वो सोमवार तक पेश की जाए और उनकी खाने पीने की डाइट में क्या कुछ चल रहा है इस बात की जानकारी कोर्ट के अंदर जेल अथॉरिटी इसका जवाब कल दोपहर तक यानी कि लंच के बाद गुरुवार को दाखिल करे। और साथ ही सत्येंद्र जैन के वकील ने यह भी कहा है कि वो Tihar Jail को यह निर्देश दें कि सत्येंद्र जैन जब जेल गए तो उनका वजन कितना था, अब कितना है, बीच में कितना था और उन्हें क्या डाइट दी जा रही है।
जी।
ये बात जो है सत्येंद्र जैन के वकील की तरफ से कही।
बिल्कुल, यानी कि पूरी डिटेल कोर्ट ने मांगी है इस मामले पर फैसले तक पहुंचने से पहले। अब बने रहिए हमारे साथ, आपके पास वापस लौटेंगे भाई, लेकिन एक और ब्रेकिंग न्यूज बता दें, जैन के खाने की मांग वाली अर्जी पर अब कल सुनवाई होगी। मेडिकल रिपोर्ट वाली अर्जी पर सोमवार को सुनवाई की जाएगी। आ, कल दोपहर 12 बजे तक जेल से रिपोर्ट मांगी गई है कि उनके खाने में उनको क्या दिया जा रहा है, डाइट में उनको क्या दिया जा रहा है, ये तमाम चीजें कोर्ट की तरफ से पूछी गई हैं और जवाब कल दोपहर तक देना है। भास्कर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनके पास चलेंगे। भास्कर, आ, क्या अपडेट आपके पास? आ, दो बड़ी खबरें आ रही है, एक तो कल दोपहर तक जेल को जवाब सबमिट करना है कि उनको डाइट में क्या दिया जा रहा है और मेडिकल रिपोर्ट पर सोमवार को सुनवाई होगी।
देखिए, राहुल मेहरा के द्वारा कोर्ट में जो दलील दी जा रही है सत्येंद्र जैन के सेहत के हवाले से, तो उसमें ये बता दूं मैं, सत्येंद्र जैन को हम बहुत सालों से जानते हैं हम लोग, और सुबह सुबह भी उनके उनके घर पे अगर हम लोग पहुंचते थे कभी इंटरव्यू के लिए, तो पहले वो मंदिर जाते थे, जैन मंदिर जाते थे, दर्शन करके आते थे, पूजा करके आते थे, फिर उसके बाद हम लोगों से बात करते थे, खाना खाते थे। शाम के वक्त वो अंधेरे से पहले खाने खा, खाना खाते हैं। जो जैन धर्म को मानने वाले लोग हैं वो ऐसा करते हैं कि सूर्यास्त के बाद कोई अन्न ग्रहण नहीं करते हैं, तो सत्येंद्र जैन भी शाम से पहले खाना खाते हैं। तो लिहाजा यही हवाला दिया जा रहा है कि वो मंदिर नहीं जा पा रहे हैं, दर्शन नहीं कर पा रहे हैं, तो इसीलिए वो पका हुआ भोजन नहीं खाते हैं और उनको, उनके शरीर को जो ज़रूरत है उसके हिसाब से उनको फ्रूट्स चाहिए, ड्राई फ्रूट्स चाहिए, उनको सैलेड चाहिए और ये सब सुविधा उनको दी जाए। और जेल मैनुअल का हवाला दिया गया है, जेल के नियमों का हवाला देते हुए राहुल मेहरा ने ये कहा है कि उस उनको सत्येंद्र जैन को ये सारी सुविधाएं दी जा सकती है और जेल के नियम के अनुरूप है, इसके लिए कुछ एक्स्ट्रा नहीं मांगा जा रहा है और ये सब चीज़ नहीं प्रोवाइड हो रहा है, इसका खामियाजा सत्येंद्र जैन को भुगतना पड़ रहा है। सत्येंद्र जैन का वजन 103 किलो था, वो घट के पचहत्तर किलो पहुंच गया, यानी 28 किलो कम हुआ है उनका वजन। हालांकि जेल के सूत्रों के हवाले से सुबह ये भी खबर आ रही थी कि उनका 8 किलो वजन कम हो गया है। तो ये सब मेडिकल रिपोर्ट जब सोमवार तक आ जाएगी उसके बाद पता चल पाएगा कि आखिर सत्येंद्र जैन का वजन कितना कम हुआ है या जो खाना खाते हुए उनको वीडियो मिल सामने आया है।
जी बिल्कुल, लेकिन चौंकाने वाली बात यह है कि जैन के वकील कह रहे हैं कि डाइट दिया जाना चाहिए, जबकि वीडियो जो सामने आया है उसमें वो ऑलरेडी वो डाइट लेते दिख रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका अभय और आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। Tihar Jail में बंद सत्येंद्र जैन का एक और वीडियो सामने आया है। सत्येंद्र जैन सेल में फ्रूट और ड्राई फ्रूट खाते नजर आ रहे हैं। इससे पहले सत्येंद्र जैन मसाज का वीडियो भी उनका सामने आया था। वीडियो में एक कैदी जैन के पैर और सिर का मसाज करता दिख रहा था। बाद में पता चला कि जो शख्स मसाज करता दिख रहा है वो रेप का आरोपी है, जबकि आम आदमी पार्टी के नेता, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता उस शख्स को फिजियोथेरेपिस्ट बता रहे थे। सत्येंद्र जैन को जेल में वीवीआईपी ट्रीटमेंट पर विपक्ष ने सवाल उठाए। बीजेपी और कांग्रेस ने पूरे मामले पर सीएम अरविंद केजरीवाल को घेरा है और आरोप लगाया कि जैन केजरीवाल के सबसे बड़े राजदार हैं, इसी के चलते केजरीवाल सत्येंद्र जैन पर कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं।
और तिहाड़ के अंदर भी अस्पताल है और उनके खाने का भी क्या होगा और कितना काम इनको कितना काम करवाना चाहिए नहीं करवाना चाहिए वो भी प्रेस्क्राइब्ड है। आपने देखा कि बेड किस तरीके से लगा हुआ था, वो तो साफ दिखाई दे रहा है कि ये बेड जेल का बेड नहीं है। जो कपड़े हैं वो चलिए वो तो सजा याफ्ता के लिए यूनिफॉर्म होती है, लेकिन स्टाफ मिलता है क्या? ये तो इनका लगता है कि पर्सनल डोमेस्टिक स्टाफ साथ में लगा हुआ है। इतने लोग हैं वो जेल जाते हैं तो इस तरीके की हरकतों में सम्मिलित है। और सबसे बड़ी बात कि इनके जो मुखिया हैं उनको दिल्ली की कोई चिंता नहीं है, वो तो दिल्ली को खाली उगराई का अड्डा मानते हैं, यहाँ खाली पैसे वसूलने की जगह है।
अरविंद केजरीवाल हटाएंगे नहीं अपने जेल मंत्री को। क्यों नहीं हटाएंगे? क्योंकि जेल मंत्री राजदार हैं उनके, एक एक राज उगलेंगे और अरविंद केजरीवाल के लिए भारी पड़ेगा।
ये अपने गांव में स्टेशनरी बिजनेस शुरू करके हर महीने दो लाख कमा रहे हैं। आपके गांव में भी ये करना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
कभी सुना है किसी को पांच सितारा होटल का खाना मिल रहा हो? कभी सुना है आपने उनके पास रिमोट है, टीवी है, है ना, उनके पास चार चार लोग उनके आसपास उस बैरक में उनका मनोरंजन करने के लिए हैं, बिस्लरी की पानी की बोतल आपने देखा है? नहीं। तो ये जेल नहीं है, ये अरविंद केजरीवाल ने अपने खास जेल मंत्री के लिए वहां पर एक वीवीआईपी व्यवस्था की है ताकि वो जेल का जो अंदर चल रहा है उसको देख रेख कर सके।
तो वीडियो आप देखिए जिसमें सत्येंद्र जैन बड़े आराम से फल खाते हुए दिख रहे हैं आपको, जबकि जेल मैनुअल के हिसाब से यह अलाउ है नहीं है, इस पर बहुत सारे सवाल है। केला खाते हुए दिख रहे हैं आपको। आप इस तस्वीर को अगर गौर से देखेंगे आपको जहां सत्येंद्र जैन खड़े हैं वहां पर बिस्लेरी के पानी की बोतलें आपको नजर आएंगी, मिनरल वाटर का पूरा का पूरा एक पैक पड़ा हुआ है। बेड पर आपको अच्छा खासा दो चार यहां पर तकिया आपको दिखेंगे, साफ सुथरा फाइव स्टार जैसा एक बेड नजर आता है, सिंगल बेड जिसपे आराम से वो बैठे हैं। और आपको बता दें कि मिनरल वाटर के साथ साथ हर चीज वहां पर रखी हुई है, वहां पर एक एक इंतजाम आप देख सकते हैं। वहां पर देखिए कैसे आप सत्येंद्र जैन आराम से बाकायदा कुर्सी पर बैठकर जेल के सेल के अंदर ड्राई फ्रूट खाते दिख रहे हैं, फ्रूट्स खाते दिख रहे हैं। और इन तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है, जो कि लगातार बीजेपी भी हमलावर है, कांग्रेस भी हमलावर है, कि एक आरोपी जिसको कोर्ट ने न्यायिक हिरासत में रखा हुआ है, उस आरोपी को इतना ज्यादा सारा इंतजाम किसके इशारे पर दिया जा रहा है? क्या इस मामले की जांच नहीं होनी चाहिए? यह तस्वीर आप देखिए, इस तस्वीर में सत्येंद्र जैन आपको बड़े आराम से कुछ खाते हुए नजर आ रहे हैं, ड्राई फ्रूट्स खाते हुए नजर आ रहे हैं। बेड पे पूरा खाना सजा हुआ है, कहीं कोई तकलीफ कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इस तस्वीर को आप देखिए, इससे पहले मसाज वाला वीडियो आपने देखा था, और यह तस्वीर आप देखिए जिसमें कि खाने का पूरा सामान, पूरा इंतजाम एक फाइव स्टार होटल जैसा उनके बेड पर लगा हुआ है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।